आज हम सीखेंगे प्रतिशतता। यहाँ देखिए, यहाँ तीन पीले रंग की गाड़ियाँ हैं और दो नीले रंग की गाड़ियाँ हैं। अगर हम कुल पाँच गाड़ियों को एक पूर्ण माने तो पीले रंग की गाड़ियाँ कुल गाड़ियों का कौन सा भाग है? सोचिए सोचिए। सही सोचा। पीले रंग की गाड़ियाँ कुल पाँच गाड़ियों में से तीन हैं, इसलिए इनका भाग है तीन बटे पाँच। सोचिए अगर हमें इस भिन्न यानी फ्रैक्शन को सौ बराबर भागों वाले वर्ग से निरूपित करना है तो यह हम कैसे करेंगे? हम तीन बटे पाँच की तुल्य भिन्न प्राप्त करेंगे जिसका हर सौ हो। इसके लिए हम तीन बटे पाँच के अंश और हर दोनों को बीस से गुणा करेंगे। इससे हमें तीन बटे पाँच की तुल्य भिन्न प्राप्त होगी साठ बटे सौ। अब हम सौ बराबर भागों में से साठ भागों को छायांकित करेंगे। इस तरह से हमने तीन बटे पाँच को सौ बराबर भागों वाले वर्ग में निरूपित किया है। यहाँ साठ ऐसी भिन्न का अंश है जिसका हर सौ है। जिस भिन्न का हर सौ हो, उसका अंश प्रतिशत कहलाता है। इसे हम इस प्रकार लिखते हैं और पढ़ते हैं साठ प्रतिशत। लेकिन हम साठ बटे सौ को साठ शतांश भी पढ़ते हैं। शतांश शब्द बना है दो शब्दों से शत और अंश। शत का अर्थ है सौ। इस तरह से शतांश का अर्थ है सौ का अंश यानी एक सौ में से। चाहे हम शतांश शब्द का प्रयोग करें या प्रतिशत, दोनों का अर्थ है प्रति एक सौ यानी एक सौ में से। इस तरह से साठ शतांश या साठ प्रतिशत का अर्थ है एक सौ में से साठ। चूँकि यह अंश सौ में से लिए गए भागों को भी व्यक्त करता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि प्रतिशत यानी परसेंट पूर्ण के सौ बराबर भागों में से लिए गए भागों को निरूपित करता है। अब आइए पता करते हैं गणित में प्रतिशत कैसे ज्ञात करें। मान लीजिए एक बैग में पाँच लाल गेंदे हैं, छह नीली गेंदे और नौ पीली गेंदे हैं। आइए प्रत्येक रंग की गेंद का प्रतिशत ज्ञात करें। सबसे पहले हम कुल गेंदें ज्ञात करेंगे। यहाँ पाँच धन छह धन नौ का योग है बीस, यानी कि बीस में से पाँच लाल गेंदे हैं, जिसे हम भिन्न पाँच बटे बीस से निरूपित करेंगे। इस प्रकार क्या आप बता सकते हैं नीली गेंदों की संख्या और पीली गेंदों की संख्या को भिन्न के रूप में कैसे व्यक्त करेंगे? सोचिए सोचिए। सही सोचा। बीस में से छह नीली गेंदें हैं, इसलिए इनकी भिन्न होगी छह बटे बीस, और बीस में से नौ पीली गेंदें हैं, इसलिए इनकी भिन्न होगी नौ बटे बीस। चलिए पहले हम कुल गेंदों में लाल गेंदों का प्रतिशत ज्ञात करें। इसके लिए पहले हम पाँच बटे बीस भिन्न को उसकी तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में बदलना होगा, जिसका हर सौ हो। सोचिए यह हम कैसे करेंगे? सोचिए सोचिए।
चलिए हम बताते हैं। हम पाँच बटे बीस के अंश और हर दोनों को पाँच से गुणा करेंगे। इससे हमें पाँच बटे बीस की तुल्य भिन्न प्राप्त होगी पच्चीस बटे सौ। प्रतिशत उस भिन्न का अंश होता है जिसका हर सौ है। इस तरह से भिन्न पच्चीस बटे सौ का हर सौ है और अंश पच्चीस है, इसलिए हम इसे पच्चीस प्रतिशत कहेंगे और इस तरह लिखेंगे। परिवर्तन करने का एक और तरीका है। इसे हम नीली गेंदों का प्रतिशत प्राप्त करते हुए समझेंगे। यहाँ नीली गेंदों के भिन्न है छह बटे बीस। हम इसके अंश और हर दोनों को सौ से गुणा करेंगे। छह बटे बीस गुणा सौ बटे सौ। चूंकि हम समान संख्या से अंश और हर को गुणा कर रहे हैं, इसलिए भिन्न का मान नहीं बदलेगा। अब हम इसे छह गुणा सौ बटे बीस गुणा एक बटे सौ लिख सकते हैं। एक बटे सौ यानी एक प्रतिशत, जिसे हम प्रतिशत इस चिन्ह से दर्शाएंगे। हल करने पर हमें ज्ञात होगा नीली गेंदें कुल गेंदों में से तीस प्रतिशत है। यह तरीका उन स्थितियों में बहुत कारगर है जहां भिन्न के हर को सौ बनाने में कठिनाई हो। जैसे चार बटे पंद्रह को प्रतिशत में व्यक्त करने के लिए हम इसे सौ बटे सौ से गुणा करेंगे, बराबर चार गुणा सौ बटे पंद्रह गुणा एक बटे सौ बराबर चार सौ बटे पंद्रह प्रतिशत बराबर छब्बीस और दो बटे तीन प्रतिशत। इस तरह अब आप समझ ही गए होंगे कि कैसे हम किसी भिन्न को प्रतिशत में व्यक्त करते हैं। तो क्या अब आप पीली गेंदों का प्रतिशत ज्ञात कर पाएंगे? प्रयास कीजिए। तो आज हमने सीखा प्रतिशतता। अगले वीडियो में कुछ और उदाहरणों से इसे और अच्छे से समझेंगे।